दिग्रस शहरवासियों के लिए राहत की खबर है। सूत्रों ने बताया कि मंगलवार को दिग्रस के कोविड केयर सेंटर से 44 और बुधवार को यवतमाल आइसोलेशन वार्ड से दिग्रस के 10 कोरोना पॉजिटिव मरीजों ने पॉजिटिव से निगेटिव में तब्दील होकर घर वापसी कर ली। ऐसे में तहसील में फिलहाल कुल पॉजिटिव मरीजों की संख्या इक्यासी से लुढ़क कर अब 45 हो गई है। कोविड 19 को लेकर बार बार बदल रहे WHO के दिशा निर्देश नोटबंदी के दौर की याद दिला रहे हैं। आए दिनों दिशा निर्देशों में हो रहा परिवर्तन उलझनों को बढ़ावा दे रहा है। हाल ही में WHO की गाइडलाइंस में बदलाव किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप दिग्रस कोविड केयर के 44 और यवतमाल आइसोलेशन वार्ड से 10 कोरोना पॉजिटिव मरीजों को उनके कोरोना निगेटिव में तब्दील होने से बुधवार को घर वापस भेज दिया गया। बुधवार शाम तक किसी तरह के पॉजिटिव मामलों की रिपोर्ट का खुलासा नहीं हुआ। इस कारणवश तहसील में फिलहाल कुल कोरोना एक्टिव पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 45 पर आ रुका है। गौरतलब है कि 1 अगस्त को बकरी ईद की शाम को जिन लोगों को कोविड केयर ले जाया गया था, उन्हें हाल ही में घर भेज दिया गया है। इस संदर्भ में INBCN News ने दिग्रस कोविड केयर के मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार से बात की तो पता चला कि हाल ही में WHO द्वारा जारी नई गाइडलाइंस के तहत वरिष्ठ वैद्यकीय अधिकारियों के आदेश के बाद 44 लोगों को घर भेजा गया है, जिनमें गौलीपुरा के मरीजों की संख्या सर्वाधिक है। हालांकि कई लोगों के स्वैब टेस्ट 25 जुलाई को लिए गए थे और पॉजिटिव रिपोर्ट आने के बाद उन्हें दिग्रस कोविड केयर में उपचार के लिए रखा गया था, जिसके बाद नई गाइडलाइंस के तहत मिली सूचना और रिपोर्ट निगेटिव आने से उन्हें घर भेजा गया। मालूम हो कि नई गाइडलाइंस के हिसाब से 10 दिन पहले किए गए स्वैब टेस्ट के नतीजों के परीक्षण और उपचार के बाद मरीजों की रिपोर्ट निगेटिव आने पर मरीजों को घर भेजकर उन्हें होम क्वारंटाइन में रहने की सलाह दी जा रही है। बहरहाल बात चाहे जो भी हो, WHO द्वारा इससे पहले भी कई चौंकाने वाली गाइडलाइन जारी की गई थी, जिस पर कई जानकार अचंभित थे। मालूम हो कि कई तरह की पाबंदियां और कई शहरों में बंद की स्थिति तथा बढ़ते घटते लॉकडाउन के साथ ही कोविड 19 को लेकर बार-बार बदलती संकल्पना और दिशा निर्देश भी उलझनों को बढ़ावा दे रहे हैं। खैर, फिलहाल तहसील बुधवार शाम तक कोरोना मरीजों का आंकड़ा घटकर 45 पर आ गया है, जो कि कोरोना को लेकर बढ़ रहे खौफ के दौर में राहत की खबर है। INBCN News के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।